प्रेशन बोलती है दोती होते हमें क recib mejorar कम चाल कर ठिरोद को में रहए हमास moc YouTuber कर दोवाय विरोध प्रेशन करने वाल्य एक बड़ thi नहीं की लिया, सारे के सारे लोग इकठा होते, वहाँ पर रोलेट एक का विरोध होता और साथ ही इन दोनों के गिरतारी के विरोध में स्वर्ख मुखर हुए। लिया, सारे के खलाफ पहले से ही तैयारी करनी थी, उसने 12 अप्रिल को ही अतरिक सैनिक टुकडी बुलाकर अपनी तरफ से पूरी तैयारी करनी, सुभै का वक्न था, लोग बैसाकी के त्याहार के चलते खुश्या मना रहे थी, और अपनों से मेल मिलाब करने के बाद, लगभ की शहर सभा हो चुकी थी, और उन्हें मालूम भी नहीं था कि कब जन्रल टायर अपनी पूरी की पूरी सेंगे टुकडी लेकर अंदर ताखिल हुआ, और उसने जलियावाला बाग के मुँपर तोप रखकर उसने बंद कर दिया, इसके बाद अपने सैनिकों के पुजीशन लोगों पर बरसने लगी, जलियावाला बाग में जन्रल टायर पचास राइफल और इतनी ही खुकरी लेकर पहुचा था, इसका मतलब है कि वो पहले से डिसाइड करके आया था, कि उसे क्या करना है, जवालों ने इस दावरान लगभा 10 मिनिक में 1200 राउंड फायर की, अरना यहां माझूद जबान, लगाताख लोगों पर फायर कर रहे थी, लोगों में अफ्रा तफ्री बचके, वहां माझूद महिलाएं, बच्चे, बूढ़ें और जबान सभी अपनी अपनी जान बचाने के लिए, वहां से भाग में एजिए, लोगों ने वहा बावजू कुवे में कूद कर लोग अपनी जान बचाना चाह रहे थी उसमें से 120 इंजावों के लाश्य निकाले गई अपने तोप के पीछे रसी से पाँथ कर घसीरत हुआ ले जाये गया इस हत्याकार्ट के बाद अंग्रेज सरकार्ण अपने आकड़े जाने की और आकड़ों के मताबिक इस नसंगार में 389 लोगों की बाँ लेकिन बढ़ने वालों के असल संध्या कुछ और ही थी अपने अपने चलवाता तो वहां मौजोद भीड उसे ही मार दीती ये मार्शिल्ला का उलंगर होता लेटिनिन माइकल और ड्वायर जो की इस मामले की चार्श कर रहा था वो जनरल डायर के इस जवाब से समतुष्ट हुआ आगे चलकर इस मामले की जार्श लाहोर के हंतर कमिशन के द्वारा की गए फाइनली इस मामले में जनरल डायर को सही माना गया और बेटिश अधिकारियों ने उसे प्रमोशन दिया लेकिन इसके साथ ही फाइनल रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि जनरल डायर अब कभी इंडिया नहीं आएगी और उन्हें बिचन बे रहकर ही समिस करने कोगी इस हत्याकार्ट के दावरान सरदार उधम सिंग जलियावारा बाग में ही मौजूद थी ये उनकी खुशकस्मिती थी कि वो इतनी गूर्या चलने के बावजूद भी बच गये लेकिन उन्होंने कसमखाई थी कि वो इस हत्याकार्ट का बदला जरूर नहीं लेकिन इस हत्याकार्ट के मुख्य आरूपी जगर टायर की साल 1927 में एक बीमार की चलते माथ हो गए थी लेकिन इस मामने के जाज करने वाला लेटनेंट माइकल ओडवायर अभी भी जिन्दा था इधर उद्धम सिंग प्रतिशोद की आद में चल रहे थी वो एक गरीब परिवार से थी उन्होंने गदर पार्टी जॉइन की उनके सिर से माता पिता का साया तो पहले ही उठ गया था लेकिन उनका लक्ष तो माइकल ओडवायर था जो कि लंडन में था जैसे ही जानकारी उन्हें मिली वो लंडन जाने का जुगाड लिदाने लगी और उन्हें बढ़े का काम करना शिरू किया और कुछ पैसे इकठा करने लगे, पैसे इकठा करके वो अमेरिका गए, अमेरिका के बाद वहां से लंदन पोच गए, लंदन में वो एक रेस्ट्रो में काम करने लगे, रेस्ट्रो में काम करते हुए पैसा जमा कर रहे थी, ताकि एक पिस्टा खरीद सकी, इतने सब काम करन प्रदी आप्रा देखें और रॉय शना है मिघसमेद उन्या आप्रास मिय के लग है इसरो सीर्टेक्षा क्यों एक आपस्डी और सुआपर सेटों सेट आपस्टी में आपस्टी मैं जापन करा हुआ हुआ है सापकाँ भूदाई कि अगान का बदला ले गया और धमसिन ने वहा अपने करफ़ता है इसके बाद 31 जलाए उन्हें सब्सक्राइब को उन्हें फासी देजी गए यहां यह बाद ध्यान देने लाएगा है कि जलियावारा बाख अगान से जोड़